आज राजनीती उस समय गर्मा गई जब पुलिस ने एक और हैरान कर देने वाली गिरफतारी की है जी हाँ पूर्व गरोठव इधायक दीप नराइन सिंग यादव के बाद अब पूर्व जला पंचायत अध्यक्ष मीरा राई के पती विश्णू राय को लेखराज कांड से जोड़ कर पुलिस ने इने गिरफतार किया है आपको पताते चले के कई अपराधों की सजा काड़ रहा हर लेखराज सिंग यादव कन्नोच जल से जहांसी पेसी पर लाए गया था इसी दौरान उसे पुलिस अभी रक्षा से भगाने का प्रयाज किया गया था ऐसा कहना था पुलिस का जो लेखराज को अपने साथ लेकर आई थी इसका लबन अवाबाद थाने में भी कई लोगों पर मामला दर्ज करते हुए लेखराज को भगाने के मामले में आरोपी बनाए गया था साथी मोट में भी इस तरह का मामला दर्ज हुआ था इसमें सबसे बड़ा नाम था पूर्व गरोठा विधायक दीप नाराइंट सेंग यादब का हलाकि दीपक के रिष्टेदारों को भी इस मामले में जोड़ा गया था इसके बाद अब विश्णू राय का नाम सामने आया है जिने पुलिस ने बीती राद जहांसी रेलवे स्टेशन से गरफ उतार किया है पुर्व जला पंचाद अध्यक्ष मीरा राय के पती विश्णू राय की माने तो भै बीती राद भोपाल से लखनों की तुरब जा रहे थे इस दोरान उने जहांसी पुलिस द्वारा ट्रेन से उतार कर पुलिस ने हिरासत में लिया है आज बूरा दिन पत्रकार विश्णू राय से मिलने के लिए नवावाद थाने में इंतजार करते रहे लेकिन प्लिस ने पत्रकारों को विश्णूराय से बात नहीं करने दी, इसके बाद विश्णू को नियाले में पेज करने से पहले डॉक्टरी परिक्षण के लिए चिला अस्पताल ले जाए गया। जहां कड़ी सुरक्षा के बीच विश्णूराय का डॉक्टरी हुआ इस दोरान चलते चलते वह मीडिया और पत्रकारों को सिर्फ इतना ही बता पाई कि वह नहीं जानते कि उन्हें किस मामले में पुलिस ने गिरफतार किया है पुलिस किस प्रभाव में काम कर रही है साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि पुलिस से कोई शिकायत नहीं अब पुलिस ने शक्याधार पर ग्रफतार किया है फुलालाज की कारवाई भी चर्चा का बिशय बनी रही चासिस बहुमत साथ रभी परहार की रिपोर्ट